कि अपन चला कौन से इस लास नाइन का अपन लाइन्स एंड एंगल्स कि कुंसे एकसे सब्सक्राइब इस प्रकार से है अगर अपन देखे और सिस्टेमेटिक बात करें तो पॉस्टिन कुछ इस प्रकार से है कि यह आपके पास 50 है यह आपके पास X है यह आपके पास Y है और यह आपके पास 130 आपसे बुलाएं A, B is parallel to what? C, D. A, B is parallel to C, D. Find the value of X and Y. एक मिंट में इसका answer आएगा, we know that 50 plus X, कितना हो जाएगा? 50 plus X is equal to 180, क्या बन रहा है? linear pair, क्या बन रहा है आपके पास? linear pair, linear pair का मत्तलब इस अब पूरा D बन जाता है, जब यह पूरा ऐसा D बन जाता है, ठीक होता है? linear pair. तो X is equal to कितना आजाएगा आपके पास 130, कितना आजाएगा 130, सर क्या X और Y आपस में equal होगे? क्योंकि यह कौन से angle होगे? alternate interior angles. तो सर, X is equal to कितना? Y is equal to 130, क्योंकि यह कौन से angle होगे आपके पास? alternate interior angles. सर, आप अगर थोड़ा सा हमारी खुशी के लिए सारे angles को clarify भी कर दो, जो अपन ने class 8 में पढ़ चुके, तो अगर आपको उसकी भी clarity चाहिए, तो कभी भी अगर आपके पास दो lines आपस में क्या रहती है? parallel. अगर मैं बात करूँ कि अपके पास अगर दो lines आपस में parallel होती है, तो दियान रखेगा, मैं आपको नाम बता रहो, angle 1 और angle 2. या इसको 1 बोले, इसको 2 बोले, इसको 3 बोले, इसको क्या बोले? 4, then यह 5, then 6, then 7, then 8. दियान रखेगा, एक angle 1, तो 2 को छोड़के 5. एंगल 1 is equal to हमेशे क्या होता है? एंगल 5. एंगल 2 is equal to 5 को छोड़के रहेगा? 8. तो एंगल 2 is equal to कुछसा? एंगल 8. यहां पर 3 अपने बात वाले को छोड़के, एंगल 3 is equal to किता हो जाएगा? एंगल 6. और एंगल 4 is equal to किता हो जाएगा? एंगल 7. यह सारे ही एंगल corresponding angles होत होते हैं क्या होते हैं? इसर, corresponding angles का मतलब होता है, एक छोड़के 1. एक छोड़के 1. मतलब यह एंगल के बार यह छोड़ा यह बख गया. इसके बार यह छोड़ा और यह बख गया. ऐसको मार रहें आ रहा किसको माल रहें आदर कऱ किसको माल रहा है और आँगल है 2 ऑल्वेज बीइपट को थ nell da अगर आपके पास यह समझ में आ गया और अच्छे से क्लियर होगा अब अपन सिस्टेमाटिक तरीके से आपके पास यह आपके पास एक्स हो गई लाइन देके रखिए आपको तीन लाइन देके रखिए और ऐसी ट्रांस्वरसल ठीक है आपको बोलके रखा है कि इस इस एक्स इस इस वाट वाइ इसका मतला पासे एक्सलिण क्या हो जाएगा और वाई इसे कुल कि तो व्यम एंगल seen side इनका सम हमेश्य होता है 180 क्या होता है क्या होता है क्या होता है यहां पर आपके पास बाइगा X plus Y is equal to kittah 180, इसका मतलब 3A plus 7A is equal to kittah 180, इसका अरथात क्या हो गया, 10A is equal to kittah 180, आपके बस A is equal to kittah 18 डिगरी, एक एंगल क्या है, 3A और एक एंगल क्या है, 7A, तो 3A plus 7A, मतलब क्या होगा, 10A, 10A is equal to kittah 180, A is equal to kittah 18, अब X का मतलब क्या हो जाएगा, 3 into 18, और Y का मतलब क्या हो जाएगा, 7 into 18, तो अगर मैं बात करूँ, 54 डिगरी, और यह कितना हो जाएगा तो उनका, 126, सर, X is equal to 54 डिगरी, Y is equal to kittah, 126, अच्छा सर, अगर अपने बात करें कि अगर यह कौन से होगी, 54, यह कितना होगा, 126, तो मुझे छोटी सी बात बताओ, जो एंगल X होगा, क्या वही एंगल PV होगा, क्या X और P equal होगे क्यों, Q, A छोड़के A, बिल्कुल से, तो X is equal to P, X, तो मैं पास X is equal to, क्यों जोगे क्योंक न पास P, X is equal to, क्योंसा एंगल होगे, फ़ोगे क्यों। एक्स के बाद वाई को छोड़ा तो इसका मतलब पी भी किता होगा 54 पी होगा क्या वही जेट होगा तो सर अगर अपन बात करें जो पी होगा वही आपका क्या हो जाएगा अगर यहां तक समझ में आ जाए तो अपने पास नेक्स्ट क्या चलेगा तो सर आपके पास अगला गेम कुछ इस परकार से है कि यहां पे आपके पास क्या है अगला पॉश्चिन था अच्छा सही है और उससे परलेल एक लाइन है अगर आपके पास है सीडी ए भी है सीडी है यहां से उन्हें एक एसी लाइन बनाते रखें यहां पर उनने जी नाम देके रखें यह ए है और यह क्या है कोना ने बोला एंगल जी एड पूरा ओट पे एंगल जी ई इडी इस उपनाट टूफ सर्क नाइट यहला एक्स 90 प्लस X is equal to 126 तो सर यह 90 हो गया और यह किता है X उन्हें बोला किया है G E D यह पूरा G E D किता है 126 ऐसे यह पूरा और यह पूरा क्या आग मारने क्या अपनों बोल सकते क्या एंगल ए जी आगल यह लाएं कि के पास को से एंकल सोगा हाँ और इंटिरियर एंटिरियर एंकल्स वेखर 126 यह भी कित तो उगहा है। लिए नंट एनंट एक यहांसे अगल एक ऐसे एक्वल टुए एंगल एसे इई-वाल इसको अगल एकीनिया कॉनसे हां जाएगा ओल्डेर की इन्टिर्याइच अगल इंडियर अगर मैं इसको नाम दूँ एंगल जी क्या नाम दूँ तो मैं बोज़ता हूं कि 126 प्लस जी इस इकुल तो किता हो जाएगा आपके पास 180 जी किता हो सब्सक्राइब टुम को तो पता है ना यह दूनों एंगल बिलाकर किते वाने जो भी एंगल सेम साइड और ट्रांस पर होते हैं तो यह दो सेम जो साइड पर होंगे तामेजा सम किता रहता है तो से अपने गोल सकते हैं क्या 126 प्लस एंगल कौन सा इस साइड बाद कौन सा नाम होगा अच्छी बात अगला एक बहुत काम का कॉश्चन बच्चों से रिक्वेस्ट रहेगी कि बच्चों उसको समझें और ध्यान से जिखें कि मेरे पास एक यह लाइन ऐसे कुछ गिवन है आपको यहां पर गिवन है P Q R S T आपको यहाला वन्मंट टैन डिगरी गिवन है यहाला एंगल वन्ट्री जीडो गिवन और आप से एंगल पूचा है एंगल क्यों आपको यह लाइन डिकर अगर आप लोग अलाओ पर होते कांस्ट्रॉक्शन करना चाहता हूं सर क्या कि यहां से एक पारलल लाइन बनना चाहिए प्राओ एक्सवाई राओ आप एक्सवाइ प्राओ नाम देने किता है सबसे पहले मुझे वाद बताओ अगर मैं यहां इस वाल एंगल को नाम कि तक भी तो क्याना ऐसे वन थर्टी प्लस ए इस इक्वल टू कि तो इसे कौन से एंगल होते हैं ओ इंपेरियर एंगल तो शायद ए इस एक्वल टू कि वॉन एंटी माइनस वन थर्टी इस तुमाइं पस एक्वाक करों एक सो दस इक्वल टूरी इस से एक्वल 70 plus X plus 50 is equal to 180 अगर दो एंगल की जगा तीन एंगल तो आप बोलोगे स्ट्रेट एंगल की जो भी बन तो पुरा दीर है लेकिन दो एंगल नहीं है कि तीन एंगल उसको क्या बोलेंगे स्ट्रेट एंगल स्ट्रेट एंगल क्यू आर एस निकालना था किता हो गया सही किया तक सर ऐसे तो प्वेश्चन अगला भी इजी ही गिवन है और कैसा गिवन है अगर मैं बात करूं तो आपको गिवन है यहां पर क्या एक लाइन गिवन आपके पास ए भी इन आपके पास एक लाइन गिवन है क्या सी डी आपको गिवन है यहां पर क्यू आर पी इन गिवन है कि आपके पास 50 इन गिवन है आपके पास वाय यहां पर गिवन आपके पास 127 और यहां पर गिवन है पस एक्स सही है तो मेरे लिए बहुत एजी है क्योंकि मैं मुरूंगा 50 इस इकल टो एक्स आपके एंगल के आपके और एंगल क्या हो जाएगा आपके पास अल्टरनेट इंटीर एंगल आपके बहुत प्रश्चा यह इंगल है ना A is equal to किता हो जाएगा 180 minus 127 A is equal to किता हो जाएगा 53 A आपके पास किता हो गया X किता हो गया 50 अब अगर बात करूँ 50 plus 53 plus किता हो Y is equal to 180 angles are triangle है न Y is equal to किता हो जाएगा 180 minus इन दोनों का सम किता हो answer किता हो 77 किता answer आजाएगा आपके पास सही है किया है यहां तक पक्का चले अब what next अगर अगर अपन what next की बात करें मेरे पास अगला question है कि आपको बोलके रखा है PQ और RS PQ और RS आपके पास क्या है mirrors क्या है आपके पास PQ और RS आपके पास क्या है आपको बोला एक रह गई A B और A reflect हो दिये है यहां पे ऐसी ठीक है C और यहां से reflect प्रेसी बनाएगा CD सही है अब उन्हें बोला है Proof that कि भई A B Parallel to क्या है CD हमने बोला देखो यार आपको तो ज़्यादा कुछ नहीं पता आपको A B Parallel to क्या चाहिए CD A B Parallel to CD तभी होगा अगर अपन बात करें कि मैंको यहां से यह पूरा एंगल भी और पूरा एंगल C आपको एंगल B और एंगल C इक्वल हो गए तो अल्टेर इंडियर एंगल से इक्वल हो जाएंगे तो लाइन्स क्या हो जाएंगे इसका मतलब अगर आपको A B Parallel to क्या करना CD तो आपको पूरा एंगल B करना पड़ेगा पूरा एंगल C अब ऐसे में अगर मैं यहां से एक कासी लाइन की जो नॉर्मल जो कि साइंस के पर नॉर्मल की ज़िए पता है ना जैसे, यहां पर इंसिटेंट्ट हुए है कि यहां प्रिफ़ एंगल आई वन कों सा हम एंगल डैने हैं कि और हम एगल से दो लगया और किंगे कि आँखा इबकते वाइब किल गया तरहिंत को है और यह तिसी बात तो क्योंकि भी घंटी और सीन्समीन क्या है नॉर्मल्स कि नॉर्मल सोता है इसका मतलब यह भी स्टेटि नैंटी से बन रही है और यह बीचे और हो गहीं आ हुए अगर यह और यह भी किता है क्या होता है तो आपको यह नॉर्मन मेकिंग एंगल ऑफ किता है अब सिर्फ फोकस करो जो मैं बोल रहा हूं क्या यह वाला और यह यह वाला वाइग उक्वल है क्यों क्यों देंगे अग्र दीमर्ण करें ओटलेंगे वाइग उफटा इसका यह एकसे एक्वल टू किया हो जाएगा मतलब एंगल और इसका नहीं और तुमने क्या बोल दिया एक्स इपल्टू किता वाइं तो मैं बोल सकता हूं कि एकस एक्वल टू-वाय का मतलब पूरा टू एक्स इकल तू पूरा टू आपने बोल जिया एक्स इकल टू यह तो फिर आप तो नहीं हाता है फिर समझ लो इस पूरे क्षिटन में क्या हुआ आप ने क्या बनाई नॉर्म तो यहां से आई इस इकल टू किता हुआ आर यह एक्स इस इकल टू किता हुआ एक्स आई वन इस इकल टू किता हुआ आर वाय तो वह भी क्या हो गया वाय बनों पर डाउट में आपका कर सकते हो